महु पहुचे प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने महु सही ग्रामोदय से भारत उद्य अभियान की शुरूआत की प्रधानमंत्री ने भीम राव अमेटकर की मूर्धिक पर मालयार प्रधा किया प्रधानमंत्री की आतरा को लेकर महू में बेहत उत्सा का महौल था इसके साथ ही वो देश के पहले पीम है जो पहली बात अमबेटकर समारक अस्थल पर आए दरसल इससे पहले भारत के प्रतम प्रधान मंतरी जवाहर लाल नहरू भी महू आये थे लेकिन तब डॉक्टर अंबेडकर का स्मारक अस्थल नहीं बना था प्यमोदी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 125 मी जयनती के असर पर महू से देश व्यापी ग्रामोदे से अभियान की शुरुवात थी उनके संबोधन को प्रधेश के प्रतेख गाओं का निवासी सुन सके इसके लिए प्रतेख पंचायत में इसकी व्योस्था की गए थी अभियान को राज में जन्ता का अभियान बनाय जाएगा देश भर में ये अभियान 14 अपरेल से 24 अपरेल तक चलेगा जबकि प्रदेश में ये अभियान 14 अपरहे से 31 मही तक चलेगा रोहित बेमुला के भाई और मा ने आज धीम राव अंबेटकर की जयनती पर बहुत धर्म अपना लिया उन्होंने ये धर्म परिवर्तन मुंबई में किया रोहित बेमुला हादरावाद केंड्री विस विध्याले के छात्र थे उन्होंने इस साल जन्वरी में खुदकुसी कर ली थी उनकी आतमहत्या को विस विध्यालेयों में दलिज चात्रों के साथ वेजबाव के प्रतीक के तोर पर देखा गया रोहित के भाई राजा बेमुला ने बताया हमने अमबेटकर जयनती पर मुंबई की अमबेटकर ससाइटी में बहुत धर्म अपनाने का फैसला किया है। रोहित के परिवार का कहना है कि हिंदू के प्रति उनके मन में कोई दुर्भावना नहीं है। रोहित विश्विद्याले में सोच छात्र थे एक विवाद के बाद उनकी फेलोशिप रोक दी गई थी चार अन्य दलित छात्रों के साथ उन्हें हास्टल से निकाल दिया गया था इस मामले पर विरोध के दवरान रोहित ने आत्महत्या कर ली थी इसके बाद देजभर में रास्टियता के मुद्दे पर भख सुरू हो गई रोहित इमा ने एक गयर दलित व्यक्त से साधिकी थी रोहित इमा राधिका ने आंधप्रदेश हाई कोट में कहा था कि उन्होंने अपने बच्चों को परवरिस्थ दलित कालोनी में दलित परंपराओं के मुताबिक दी ह डाक्टर अंबेटकर ने भी बहुत धर्म अपनाया था उनका मानना था कि बहुत धर्म लोगों के बीच भेद्भाव नहीं करता और सबको आत्मसात का मौका देता है रोहित के परिवार का बोध धर्म अप्राने का संकेत पहले ही मिल गया था दरसल रोहित का अंतिम संस्कार भी बोध धर्म के तहत किया गया था मनीपुर में हासंगवादियों से मुठवेड के दोरान सेना के 21 पेरा के मेजर अमे देशवाल सहीद हो गए बद्वार को मुठवेड में सेना के एक मेजर सहीद होने के बाद सेना ने तामेंग लांग जिले में अपना तलासी अभ्यान कुछ देर के लिए रोग दिया और दूर इस तर छेतर से अधिकारी के सब को वापस दाने की कोशिस की जा रही है सेना के अधिकारियों ने बताए कि तामेंग लांग जिले के नुबंग छेतर में गना जंगल है और वे 21 पैरा एस अफ के मेजर अम्मे देशवाल का सब बापस सारे में सफल नहीं हो सके है मेजर देशवाल बद्वार को एक मुठवेड में सहीद हो गए मठवेड में सहीद हुए 21 पैरा के मेजर अम्मे देशवाल हर्याना के जज़जर के रहने वाले हैं वासापा अमबेटकर के जहन दिन को मनाने की कर रही है नाटक बाजी आज डाक्टर भीमरा अमबेटकर की 125 वी जहनती के मौके पर राज़धानी लखनओ इस दाक्टर भीमरा अमबेटकर सामाजिक परिवर्टन अस्थल पर बषपा सुप्रेमो मायावती ने एक विचाल जनसभा को संबोदित कर विसम 2017 का अगाज कर दिया कांगरेस वा बी जे पी को बाबाशाहद भीमरण अमबेटकर वा दलितों का घोर विरोधी बता कर कांग्रेस वा बीजेपी दोरा आज बाबा शाहत के सम्मान के लिए नहीं बलकि दल्तों का ओड़ पाने के लिए पीम मोधी दोरा नोईडा जाकर और कांग्रेस दोरा विविन अस्थानों पर अमबेट कर जैन्पी मनाने की नाटक बाज किये जाने की बात पहकर बीजेपी वा कांग्रेस पर जम करने साना साधा और साथ ही आगामी 2017 के चुनाव में अपने दर्लित ओध बाइंग्स को बचाने की कवायद में जुटी बसपा सुप्रेम हुमाया वती ने यूपी बीजेपी के नौन निर्वाचित प्रजे सद्धि केसो परशाद मौरिया की अपरादिक छवी का जिक्र कर जहां केसो को बीजेपी का मदवा बस दूर करार दिया वहीं पहले चाय बेचने की बात कहने वाले पीम मोधी पर चाय वालों का भी भला ना करने के साथ ही उनकी फ्री में चाय पीने का आरुप लगा कर पीम मोधी क यूपी के अधिकारियों द्वारा यूपी के सीम को क्रिकेट मैक तो जिता देने लेकिन चुनाओन ना जिता पाने की बात कहते हुए यूपी के सीम अकलेस यादव वा उनकी सरकार पर भी जम करने साना साधा। अपने घर जाना चाहिए। तो बचाने में कामयाब होंगी या फिर उनका ये सपना धरा का धरा रह जाएगा। भाजपा के राश्ट्री अध्यक्ष अमिश शाह ने हरिद्वार में अम्बेटकर जहनती कारक्रम में शिरकत किया। कारक्रम में अपने संबोधन के दौरान अमिश शाह ने भाजपा को डॉक्टर अम्बेटकर के सपने पूरी करने वाली पार्टी बताया। वही अमिश शाह ने कॉंग्रेस को निशाने पर लेते हुए कहा कि 50 साल तक कॉंग्रेस ने डौक्टर अम्बेटकर को हाशिये पर रखा और अब उनके नाम पर जनता को छलने का प्रयास कर रही है। हमिश शाह डौक्टर अम्बेटकर और बीजेपी के विजन पर तो खूब बोले लेकिन राज्य में चल रहे सियासी संकट पर उन्होंने एक शब्द भी नहीं बोला जिसे साफ हो गया कि फिलाल उनके फोकस पूरी तरह से दलित वर्ग पर ही है। अम्बेटकर जैन्ती के मौके पर का रिकम कायो जन किया गया जिसमे राजपल राम नाइक, सीम अखले शादो समित कई जानी मानी हस्तियों ने शिर्कत की। इस मौके पर राजपल ने पूरो आई एस हरिशन समित पांच लोगों को अम्बेटकर रत्म से सम्मानित किया। अपने संबोधन में राजपल ने केंदर सरकार के उस बात की शाराना की कि पिछले साल ये तै किया गया था कि अम्बेटकर के दिखाए मार्क पर चलेंगे और अम्बेटकर के योगदान को सरकार लोगों तक पहुँचाएगी। लंदन में बाबा साहब के मकान मसमारक बनाने के लिए मोदे सरकार के प्रयासों की भी राजपल नाइक ने तारीफ की। को राजपल के विचार से पूरी तरह सामत बताया। और इस मंच से अम्बेटकर के नाम पर अपनी सरकार की और से भवस मारक बनाने का संकल्प एक बार फिर दोराया। इस मंच से राजपल राम नाइक ने अम्बेटकर जैका तीन बार नारा लगा कर सारे लोगों को चौका दिया। भाही मुख्यमंत्रिय अखले शादों ने अम्बेटकर के इस मारक को लेकर पिछले माया सरकार पर चुट किली। कहा पहले से ही अम्बेटकर के कई कासे और पत्थरों की परतीमा मौदूद है लेकिन उनकी सरकार जो समारक बनाएगी वो इन सबसे शानदार होगा। यूपी बीजेपी अद्थ केसो परसाद मौरिया पर बसपा सुप्रीमो मायावती दोरा लगा गए आरोप पर पलटवार करते हुए केसो परसाद मौरिया ने कहा है कि बीजेपी में बरती जनलोग पिरता को देखकर मायावती बौखला गई हैं और इसलिए घबरा कर उनक सीदे आरोप लगा रही हैं करते हुए केसो ने कहा कि बीजेपी ने उन्हें पिछला वर्क होने के नाते नहीं बलकी कारकरता को सम्मान देने के लिए प्रदेश अदक्ष्ट बनाया है। और बिजेपी को 265 से ज्यादा सीटे जिदाने के लक्ष पर काम करेंगे। पर भी पुरा भरोसा करना बेमानी है। जबकि नहरू से लेकर आज तक भर गुट निर्पेक्ष का समर्तक रहा है। कॉंग्रेस में सैनिक संदी की खिलाफत की लेकिन दोनों सैनाओं के बीच हो रहे साहियों को लेकर उसे कोई चनता नहीं। केन सरकार की नीतियों के मुखालफत में कॉंग्रेस ने नहरू की गुट निर्पेक्षता नीतियों का जिक्र किया। ये बात और है कि गुट निर्पेक्षता और नहरू की नीतियों के वज़े से हिंदुस्तान 62 की जंग हार गया था और परमाणू करार के वक्त भी मनमोहन सरकार के सामने ऐसे ही सवाल खड़े हुए थे जैसा कॉंग्रेस मोधी सरकार से पूछना चाए। सामाजिक समरस्ता के तोर पर मनाई जा रही जहनती के मौके पर मुक्य सचीव ने अधिकारीं को शपत भी दिलाई। जरूरी है कि ग्रामिन इलाकों में योजनाओं को उपर से न थोपा जाए बलकि गाओं के लोगों से पूछ करी योजनाओं का संचालन किया जाए। अपनी बयान बाजी को लेकर निशाने पर रहने वाले कॉंग्रेस परदेश अधिक्ष किशोर उपाध्या ने भाजपा नेताओं को लेकर बड़ा बयान दिया है। परदेश कॉंग्रेस कमेटी के अधिक्ष किशोर उपाध्या ने बेतु का बयान दिया है जिसमें कॉंग्रेस अधिक्ष उपाध्या ने भाजपा पर निशाना साधा है। वादो को लेकर माफी माननी चाहिए। अपनी बेतु की बयान दाजी को लेकर कॉंग्रेस प्रदेश अधिक्ष किशोर उपाध्या भाजपा के साथ ही। कॉंग्रेस के ही नेताओं के निशाने पर भी कई बार रह चुके है। लेकिन देखना दिलचास भोगा कि इस बार भाजपा कॉंग्रेस प्रदेश अधिक्ष के बयान पर क्या पलटवार करती है। छात्र नितेश जोशी की मौत और उसके सव को बिना परजनों को सूचना दिये अंतिम संसकार किये जाने के मामले में अब पुलिस को कारवाई की आदाई है। राजबावन में अपनी इज़्जत को तार-तार करा चुकी और सरकों पर आए दिन हो रहे पुलिस के खिलाफ परदर्सन से अब अफसर परेशान है तो स्पी सिटी की रिपोर्ट को आधार बना कर इंस्पेक्टर और दो थाना देक्षों के खिलाफ बैड इंटरी की तयार ही है राजदानी की दून पुलिस ने छात्र नितेश जोशी की गुमसुदगी मामले में बड़ी बदनामी कराई पुलिस दून से लेकर दिल्ली तक चक्कर काटती रही लेकिन नितेश पहले प्रेमनगर थाना छेत्र में बिहोसालत में मिला और बाद में उसे दून आंतिम संसकार कर दिया गया अंतिम संसकार के दस दिनों बाद तक परजन की घून्ट तलास करते रहे लेकिन को कोई जानकारी नहीं परजन जब राजभवण पहुंचे राजपाल से गुहार लगा तो राजपाल के निर्देश हों के बाद कुलिस सक्री हुई तो पता जानकारों की माने तो थाना देख्ष प्रेम नगर थाना देख्ष रायपूर और इस्पेक्टर कोतवाली के खिलाफ जो बैड इंट्री का नोटिस दिया गया वह महज आपचारिकता है क्योंकि सीधे पाउर पर पहले निलंबन होना चाहिए क्योंकि यह बहुत बड़ी और वही से खुद्राज भवन भी चिंतित था बारहाल हरी स्रावत राज में मजबूत रहे शहर कोतवाल और एसो प्रेम नगर पर क्या वास्तों में बैड इंट्री का असर पड़ेगा यह आने वाला वक्त बताएगा गर्मी शुरू होते ही चंदौली जिले के तकरीवन 175 से ज्यादा गावों में पेजल संकट गहरा गया है और अब हालात ये हैं कि जिले के पहारी इलाकों में रहने वाले लोगों को पहार से रिसने वाले पानी पर निर्भर होना पर रहा है अप्रेल का महीना शुरू होते ही जहां एक तरफ भीशन गर्मी पढ़नी शुरू हो गई है और पारा चालीस के पार तक जा पहुचा है वहीं इस भीशन गर्मी में पानी के लिए भी हाहा कार मच गया है यूपी के चंदौली में लोग कत्रा कत्रा पानी को भी तरस रहे हैं मैदानी इलाकों में तो अभी पेजल संकट उत्पन नहीं हुआ है लेकिन जिले के पहारी इलाकों में पानी के लिए तरही तरही मची हुई है जलाशियों में नाम मात्र का पानी बचा हुआ है और हैं पम्पम भी सूख चुके हैं आलम ये है कि पहारी इलाकों के लोग अब पहार से रिसने वाले पानी पर निर्भर हो गए हैं और वो भी जरूरत के हिसाब से नहीं मिल पा रहा है चंदौली के नौगड इलाके के गाउन लेहरा में गर्मी के दिनों में लोग पानी की एक एक लिए तरख जाते हैं इस इलाके में सरकार की ओर से पानी के इंतिजाम तो किये गए हैं लेकिन भीशन गर्मी में वो भी हर साल फेल हो जाते हैं और इनसान तो इनसान पशुपक्षियों को भी पानी की एक एक गून के लिए दर-दर भटकना पड़ता है फिलहाल जिला प् पहनाए जाने में कितना वक्त लगता है हाई कोट की लखनव खंडपीट की 150 वी वर्षगांट के कारिक्रम के मौके पर आज लखनव में उपराश्टपती हामेदन सारी पहुंचे जहां इस कारिक्रम में मुख्यमंत्री की जगा शिक्षामंत्री वहीं राजपाल और खंडपीट की 180 वर्षगांट के मौके पर यहां कारिक्रम कायोजन किया गया वहीं लखनव में नई हाई कोट बिल्डिंग में इस कारिक्रम में आज राजपाल समेत उपराश्टपती भी चीफ गेस्ट के रूप में मौजूद रहे यहां मुख्यमंत्री कारणों के चलते यहां नहीं पहुँच सके वहीं उनके जगा शिक्षा मंत्री मौजूद रहे जहां इस मौके पर सबने हाई कोट और नयापराणी से जुड़ी अपनी अपनी यादे साजा की इस मौके पर जहां राजपाल ने उपराश्टपती से दर्खास की कि नई बिल्डिंग में यादे ताजा की वहीं राजपाल ने लखनव खंडपीट के लिए उपराश्टपती से परयाप जजजों की मांग की है मेरे के आर्मी वेयर हाउस में घुसे तैंदवे को आखिरकार वन्विभाग की टीम ने 52 घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद पकल हिलिया तैंदवे को बेहोश करने के लिए डबल डोस दी गई इससे पहले ऑपरेशन के दुरान वन्विभाग के डॉक्टर आर्के सिंग को तैंदवे दबारा किये गए हमले में हाथ में चोट आई तैंदवे के पकड़े जाने के बाद रन्विभाग पुलिस और सैननी अधिकारियों के साथ साथ आम लोगों ने भी रहत की सांस ली पचास से जादा घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद तैंदवे को काबू में किया जा सका तैंदवे को पकड़ने के लिए दधवा नैशनल पार्क की एक टीम के साथ साथ कानपुट चड़िया घर से भी टीम को बुलाया गया आज सुबह से टीम ने संगी ग्रूप से ऑपरेशन चलाया और दो बार तैंदवे को ट्रेकुलाइज कर बिहोश किया और उसे पिंजरे मिटाल का सहानपुल जन्पत के शीवा लिक में छोल दिया जाएगा वनिभाग अधिकारियों ने बताया तैंदवे बहुत आकरमक हो गया था इस वज़े से उसको बेहोशी की डबल डोस देनी पड़ी थी गौर्द अलब है कि तैंदवे मंगलवार को सुभह साड़े साथ बजे मिलेटरी हॉस्पिटल में घुस गया था जिसके बाद एक पेड़ पर पूरे दिन छुपा रहा वनिभाग की टीम और पुलिस ने तैंदवे को ट्रेकुलाइज करने की कोशिश की लेकिन सही पॉजिशन नहीं मिल पाने के कारव तैंदवे को बिहोश्ट नहीं किया जा सका था जिसके बाद तैंदवा बुदवार धाई बजे अंधेरे का फाइदा उठाते हुए आर्मी रेस कोर्स के पास निर्मान धिन इमारतों में जा पहुँचा और वहां पाँच लोगों को घायल कर दिया था इरासत में ले लिया है दरसल देर रात थाना रकावन जिलाके के रावली मंदर के पास फुटपात पर सोने वाले मासूं बच्ची को एक सिर्फरी द्वारा उठाने का प्रयास किया गया घाना देर रात उस सबै किया जब बच्ची अपने परिवार के साथ फुटपात पर सो रही थी वाँ पहुचे एक सिर्फरे में बच्ची को बदनियत के चलते बच्ची को उठाने का प्रयास किया तो लोगों ने उसको देखा उसके परिवार को जगाया उसके बच्ची को उसके कब्जे से मुक्त कराया और सिर्फरे की जम कर पिटाई लगाई सूचना मिलते ही था ना रकाव गंच पुलिस मौके पर पहुँची और सिर्फरे के कब्जे में ले लिया लेकिस घड़ना से ये बात तो सच है कि आगरा में अब बच्ची भी सुरक्षत नहीं है हालाज लोगों की सज़गता के चलते उस मासूम बच्ची को उस सिर्फ रे के चंगुल से मुक्त गरा लिया और उतके बाद उस सिर्फ रे को जम कर पीटा इस्थाने पुलिस मौकर पहुंचने के बात उस सिर्फ रे के अपनी थीरासक में लिलिया है बरेली पुलिस को बड़ी कामयावी मिली है पुलिस ने एक करोन की लूट का खुलासा कर दिया है पुलिस ने चारा रूपियों को गिरफतार किया है के हैं पप्पू अरीगड का है और राम पाल बरेली का है दरसर तीन मार्श को नवाबगन में सरदापा बेश्टाई पंकर गंगबार से सरयाम बजमासों ने साड़े तीन किलो सूना कुछ चांदी तीन लाक रुपे कैट और मोटर साइकल लूट ली थी जिसके बाद पुलि पुलिस को जिन पर सक्थ था उन जगों पर एसो जी की टीम अप्तादियों के आसपास बेश वदल कर रही और अप्तादियों की हर गद्विदी पर ध्यान लखा जिसके बाद पुलिस ने चार बदमासों को गिरफतार कर इस संसनी खेड लूट खांट का खुलासा कर दिया वही पुलिस ने इस खुलासे के बाद रहात की साथ ली है पुलिस इसे बड़ी कामया भी मान नहीं है पुलिस की माने तो हरियाना और अलीगर के गैंग ने इस संसनी खेड लूट की बारदात को अंजाम दिया था आपको बता दे कि नबाब गद में तीन मार्च को करीब करोन रुटे की लूट की बारदात हुई थी इस परिक्षा में कुल 520 बच्चों को सम्मलित होना है इन 4 विकास खंडों में कुल 160 बच्चों का चैन होना है बताया जा रहा है कि बहुत जल्दी ही उत्राखंड विद्याले शिक्षा परिक्षा की दूसरी तिथी घोशित करेगा जल्रहे अर्दकु मेले के आठेवे शनान पर बड़ी संख्या में शद्धालों ने गंगा में आस्था की डुकी लगाई हालाकि सरधालों के संख्या अन्मान से कम रही आज वैसाकैस्णान का दूसरा दिन था लहाजा सुबा सरी के सरधालों ने हरकी पोडिसर में तमाम गंगा गाटों पर पहुंचकर गंगा इसनान के बाद लोगों ने हवं पूजन भी किया इस दोरान सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये गए थे पूरे मेला शेतर में जहां 60 कंपणी और सैनिक बलों की तेनाति की गई थी वही 6.500 पुलिस करीमों की भी डूटी लगाई गई थी इसके लावा ड्रोन और CCTV के से भी नजर रखी जा रही थी खरदवार में चल रहा अर्दकुम मेला अब अंतिम चरण में हैं अर्दकुम मेले में अभी दो इसनान सेस हैं जिसे देखते हुए यहाँ पर सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये गए हैं पाकिस्तान की जयर्म बंद भारते नागरिक सरबजीत की जिन्दगी पर बनी फिल्म सरबजीत का ट्वेलर विलिज हो गया है महस्तीन मिनट के इस ट्वेलर में जिन्दगी की तमाम खुशियों और मुश्किलों की जलक देखने को मिलेगी आपको बता देए कि सरबजीत एक किसान थे जो गल्पी से 1990 में बॉर्डर पार्क कर गए थे और उन्हें पाकिस्तान ने पकर लिया था 23 साल तक पाकिस्तान की जेल में वो यातनाई से हते रहे उनकी बेहन दलबीर ने उनकी रहाई के लिए लंबी लड़ाई लड़ी बाद में जेल में कैदियो द्वारा किये गए हमले में उनकी मौत हो गई थी फिल्म में सरबजित के किरदार को अदा कर रहे है रंदीब हुड़ा जिनकी अदाईगी से आपकी नजर नहीं हटेगी ट्रेलर में रंदीब हुड़ा का सरबजित अफ़तार वाकर लोगों को हैरान करेगा फिल्म की एहम कड़ी को अदा कर रही एश्वरर राय बच्चन सरबजित की बहन दलबीर कौर के किरदार में सरबजित की रिहाई के लिए गुहार लगाती नजर आ रही है फिल्म में अभिनेत्रे रिचा चड़ा भी नज़र आने वाली है जो की सरबजी सिम की पत्नी के किर्दार में नज़र आएंगी फिल्म में अपनी किर्दार के लिए रंदीप हुड़ा ने 18 किलो वजन घटाया था जिसके लिए वो काफी सूर्खिया बटोर चुके हैं दिस में को रिलीज होने वाली इस फिल्म का डिरेक्शन ओमंग कुमार ने किया है